सभी श्रोताओं को एस पद्मजा का नमस्कार। श्रोताओं, आज लगभग हर इंसान भौतिक संसाधनों को, जमीन को और अधिक से अधिक संपत्ति के लालच में उसके पीछे बेतहाशा दौड़ रहा है, बिना ये सोचे कि वो सही राह पर है या नहीं है। इस अंधी दौड़ का प्रतिभागी बनने के बाद इंसान के जीवन में इन भौतिक चीजों के अतिरिक्त उसके पास अनचाहे ही सही जो समस्या आ जाती है वो है चिंता। चिंता न केवल सार्वभौमिक है वरन सार्वकालिक भी रही है। कई लोगों ने इस संबंध में महात्मा गांधी जी को पत्र लिखकर उनके विचार भी जानना चाहा। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने श्री सतीश चंद्र दासगुप्त को उनके पत्र के जवाब में लिखा कि आपके मन में जब तक चिंताएं बनी रहेंगी तब तक समझना चाहिए कि कुछ गड़बड़ी है। यदि आप सुखी नहीं रहेंगे तो आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं वे सुखी कैसे रहेंगे। मैं कहता हूं कि आप धीरे धीरे आगे बढ़ें। वैसे भी नई खुराक तभी लेनी चाहिए जब पहली खुराक अच्छी तरह से पच जाए। महात्मा गांधी जी ने लिखा कि मैंने टॉलस्टॉय की कहानी एक आदमी को कितनी जमीन दरकार है कई बार पढ़ी है। यदि टॉलस्टॉय जी को शव के दाह संस्कार की पर्याप्त जानकारी होती तो अपनी पुस्तक में उन्होंने जितनी जमीन की दरकार बताई है उससे भी कम जमीन की दरकार वे बतलाते। महात्मा गांधी जी का मानना था कि यदि शव को वैज्ञानिक विधि से मूल तत्वों में रूपांतरित किया जाए तो वो पांच तत्वों में मिल जाएगा और तब तनिक भी स्थान की जरूरत नहीं रहेगी। हमारी मानसिक वृत्ति बिल्कुल यही होनी चाहिए। गांधी जी का ये भी कहना था कि व्यवहार में तो हम हमेशा सिद्धांत से कम ही रहेंगे, ऐसी वृत्ति बना लेने पर यदि हम कोई छोटी सी वस्तु भी रखेंगे तो उसका स्वामित्व हमें सालेगा। तब हम उस स्वामित्व को अपना अधिकार नहीं, वरन अपनी असमर्थता ही समझेंगे और इसलिए उससे एकाएक वंचित कर दिए जाने पर हमें लगेगा कि चलो हमारा बोझ तो हल्का हुआ। गांधी जी ने इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए कहा, इसीलिए मैं चाहता हूं कि हम अपने सभी यज्ञ कर्मों को करें और उसके पश्चात प्रफुल्लित और निर्लिप्त रहें। खादी के काम के संबंध में भी उन्होंने कहा कि आप खादी के काम का संगठन जितना निर्लिप्त होकर करेंगे वो उतना ही बढ़ेगा। इसी के साथ आज का ये अंक यहीं समाप्त होता है। अगले अंक में आपसे फिर भेंट होगी। तब तक के लिए एस पद्मजा का नमस्कार।